तो आज हम लोग बात करेंगे कि जो white line आपको दिखती है आसमान में, जब कोई भी जेट या कोई भी प्लेन्स क्लाउड के बीच से पास होता है, तो आखिर ये white लाइंस बनती ही क्यों है। तो एक छोटी सी पहले बात बताना चाहूँगा आपको। आपको शायद पता होगा कि कोई भी हॉट ह्यूमिड एयर जो होता है, अब हॉट ह्यूमिड एयर क्या होता है, तो गर्म वाटर वेपर, एक तरह से बोल सकते हो वाटर वेपर जिस बहुत हाई टेम्परेचर पे है। तो सडनली उस हाई टेम्परेचर वाटर वेपर को अगर लो टेम्परेचर पे ले आएँ तो क्या होगा, वो कंडेंस होने लगेगा और ये भाप की तरह वो निकलने लगेगा। जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हो, जब आप बोलते हो ना ठंड के मौसम में तो एक भाप आपके मुंह से निकलती है। क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि आपके मुंह से, आपके अपने मुंह से क्या किया, हॉट ह्यूमिड एयर निकाला, यानी गर्म हवा आपने निकाला, और ये गर्म हवा जब ठंडे एटमॉस्फेयर के कंटेक्ट में आई तो वो कंडेंस हो गई। कंडेंस हो गई मीन्स वो आइस क्रिस्टल के फॉर्म में चेंज होना शुरू हो गई। हालांकि यहाँ पे इतना लो टेम्परेचर तो नहीं होता अर्थ पे कि वो आइस क्रिस्टल बन जाए, लेकिन हाँ वो कंडेंस होकर वाइट फॉग का फॉर्म ज़रूर ले लेती है। बट जहाँ पे जेट एयरवेज होता है, वहाँ जो बहुत ऑलमोस्ट एट किलोमीटर के हाइट पे जो उड़ते हैं, वहाँ temperature almost minus thirty six degree Celsius होता है, which is very very low. और जब उसके एग्जॉस्ट पाइप से, जो अभी आपको दिखाया जाएगा, ठीक है, उस एग्जॉस्ट पाइप से जब हॉट ह्यूमिड एयर निकलता है, ठीक है, hot humid air when released from the exhaust pipe of the jet plane, देखिए ये एग्जॉस्ट पाइप हो गया आपका, ठीक है, and it release a hot humid air like this. तो जब वो हॉट ह्यूमिड एयर निकलता है और वो minus thirty six degree Celsius इतने कम टेम्परेचर के कॉन्टैक्ट में आती है, then it start to convert into ice crystal, ठीक है। तो कुछ होते हैं जो पूरी तरह से आइस क्रिस्टल में कन्वर्ट हो पाते हैं, कुछ होते हैं जो कंडेंस होके एक फॉग बना लेते हैं, ठीक है, it will make a fog. आप देखो कोई भी वाटर को आप फ्रीजर में डाल दो, वो क्या होगा, आइस बन जाएगा। आइस क्यों बन गया? क्योंकि टेम्परेचर बहुत लो हो गया सडनली। तो similar thing happen in this diagram. Okay, so I hope you understand how this white fog formed in such a beautiful pattern on a straight line. Thank you.